आज हम बात करेंगे अगर अच्छा खासा काम चलता हुआ ठप हो जाए, जॉब से अचानक निकाले जाओ, जितना पैसा आ रहा है वो बीमारियों पे जा रहा है, तो क्या हो सकते हैं उसके कारण और उसके ज़बरदस्त निवारण जानेंगे हम इस वीडियो में। लेकिन इससे पहले नमस्कार दोस्तों, मैं शाना सेठ, कैसे आप दोस्तों? वीडियो के माध्यम से मेरी हर कोशिश कि आपकी ज़िंदगी बेहतर, सुंदर, माइंड ब्लोइंग, ब्लास्टिंग ठा बन जाए, ज़बरदस्त वाली। कैसे हो मेरे पाशा लोगों? अब एक चीज़ बताओ, है ना, कई कई बार लोगों से जब कंसल्टेशन करती हूँ तो सामने बात आती है, वो इतने डर जाते हैं कि शापित पत्री है, है ना, श्राप लगा हुआ है, शापित पत्री है, अंधी पत्री है। पहले इस चीज़ को समझ तो लो कि वो चीज़ होती क्या है। कई बार लोगों से कंसल्टेशन करती हूँ तो वो बोलते हैं जी हमारा क्या कालसर्प दोष है, कालसर्प योग तो पत्री में है ही नहीं, जिसकी वजह से वो इतना लाखों रुपए स्पेंड कर रहे हैं। श्रापित पत्री, शापित पत्री, श्रापित पत्री है। बस इस चीज को डर डर के श्रापित पत्री या अंधी पत्री होती क्या है। देखो भाई, जब हम काम काज को देखते हैं वो दसवां हाउस और छठा हाउस होता है, है ना। अगर इन इन घरों में किसी भी प्रकार का अगर कंजंक्शन एस्पेक्ट होता है बुध बृहस्पति का, शनि चंद्र का, शनि केतु का, सूर्य शुक्र का, सूर्य शनि का, तो कह दिया जाता है ये शापित पत्री या अंधी पत्री है। सही बात है। अब अब ये बात फैक्ट है कि अगर केपी सिस्टम से अगर हम देखते हैं, इसमें छठा हाउस, आठवां हाउस, बारहवां हाउस का किसी भी प्रकार पे कोई संबंध बन गया, या पांचवा घर या आठवां घर, बारहवां घर, अगर किसी भी प्रकार से संबंध बन गया तो प्रॉब्लम आती है, आती है तो आती है। लेकिन इनको बड़ी गहराई से, बड़ी मेहनत से इसका जो कहते हैं ना इल इफेक्ट है वो हमें ख़त्म करना पड़ेगा और चीज़ें आपको करनी पड़ेंगी। आप अगर मेरे को बोलो जी कोई इजी उपाय बताओ, देखो मैं ना आपको सच्ची कह रही हूँ, मेरी भी पत्री ये है। <laughs> अब आप सोचोगे मेरी पत्री में बहुत कुछ है और ये इजी मतलब इजीली चीज़ें नहीं मिलती। पाशा लोगों, मैं आपको बहुत ऑनेस्टली चीज़ बोलूँ, है ना। आप अगर सोचो जी मैं बस आपको बोल दूँ बस इस कागज़ पे ये लिख कर बस ये सोच लो, नहीं होता यार। जब ज़िंदगी बार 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 पटकियाँ मारती है ना, तो कोई कागज़ पे लिख कर मैं सोच नहीं सकती। मैं बड़ी प्रैक्टिकल बात कह रही हूँ। मेरी मम्मी का जो थॉट प्रोसेस है वो अलग है, मेरा थॉट प्रोसेस अलग है। My mother has seen worst of the time, बिजली पानी कटा हुआ, सारी ब, दो बच्चों के साथ, मतलब ना आगे ना पीछे, कोई रिश्तेदार नहीं, फादर मेरे मिसिंग चले गए थे, उनका उस उसमें भी थॉट प्रोसेस ये था कि सब हो जाएगा और वाकई में हो गया, है ना, होता गया होता गया होता। पर मैं ये सोचती हूँ कि मैं उतनी ज़्यादा इमोशनली स्ट्रांग नहीं हूँ, तो मैं तो हर बंदे को अपने जैसा ही समझूंगी।
अब आपको मैं कुछ कुछ चीज़ें बता देती हूँ। देखो, करना तो आपको पड़ेगा। आपको मैं बस सिर्फ़ एक वीडियो बनाने के लिए मैं कुछ भी बता दूँ, मेरे बस की बात नहीं। कितने लोग मेरे से कंसल्टेशन नहीं ले सकते। मैं नहीं चाहती आप इधर उधर अपने लाखों रुपए इन लोगों को मुँह में पैसा ठूसो बिना बात के। कितनी मेहनत लगती है यार, कितने, कितनी मेहनत हम लोग करते, किस बात का पैसा दे, क्यों पैसा दे, कि पचास हज़ार, चालीस हज़ार कम है क्या? सीधी बात है। तो प्लीज़ मेरी बात समझो। देखो, अगर ये चीज़ है, मैं आपको कुछ कुछ चीज़ें बता देती हूँ। पहली चीज़ तो महीने में एक बार दस दृष्टिहीन लोगों की कोई कोई ऑर्गेनाइजेशन पता कर लो, जहाँ पर जिन लोगों की आँखें नहीं है, है ना, उनको कहीं ना कहीं एक महीने में एक बार जितनी अपनी कैपेसिटी है, जितनी अपनी कैपेसिटी है, उनको खाना खिला के आओ। दूसरी चीज़ आपको बता देती हूँ, आपको मैंने पहले भी बोला था, हवन क्यों नहीं शुरू करते? गायत्री मंत्र का हवन शुरू करो, या ओम ग्राम ग्रीम ग्रोम सह गुरुवे नमः स्वाहा। मैं कहती एक एक बूंद घी से दे दो, जो सामग्री है उसमें थोड़े से काले तिल मिलाकर उससे दे दो। मैं कहती 108 आहुतियां नहीं दे सकते, कोई बात नहीं, आप कम से कम 51 दे दो। 51 नहीं दे सकते, इतना टाइम नहीं है वैसे तो, क्यों नहीं है, जब इतने इतनी पटकी लाइफ में पड़ती है ना, हम क्या करते हैं, हम इस चीज़ से दूर भागते हैं, नहीं हो रहा जी। वही तो टाइम है जब चीजें कर सकते हो, बच सकते हो चीजों से। ओम ग्राम ग्रीम ग्रोम सह गुरुवे नमः स्वाहा, ओम ग्राम ग्रीम ग्रोम सह गुरुवे नमः स्वाहा। कल मैंने आपको एक बुध की चीज बताई थी, कई लोगों को कंफ्यूजन थी। अब बुध शनि का भी जो मेल होता है वो बेपैंदे का लोटा होता है। अपने को लगता है कि चल अभी कुछ हो जाएगा, अभी कुछ हो जाएगा, लाइफ ऐसी पटकी मारती है कि जो सोचा था वो एकदम पलट देता है। कहते हैं ना, एक बिजली सी कड़क जाती है लाइफ में, ऐसी चीजें हो जाती है। कंसीविंग में भी दिक्कत, उसके बारे में भी बात करी थी। किसी ने मेरे से पूछा था कि ये ये लोहे का छल्ला तो इधर पहनना चाहिए, है ना। आप बात कर रहे हो शनि की, मैं बात कर रही हूँ बुध की। अब अगर मैं साइंटिफिकली बात करती हूँ, जो बुध है वो बना किसका है, पहले उस चीज को पता करो। बुध लोहे, बुध ग्रह में लोहा पाया जाता है, तो अगर हमको उस चीज के नेगेटिव इफेक्ट को उसको कट करना है तो उस चीज को ही करना पड़ेगा। एक चीज बता देती हूँ जो कल बताना भूल गई, कई बार आ, मियाँ बीबी की टेस्ट एकदम रिपोर्ट्स नॉर्मल आती हैं, फिर भी कंसीव नहीं कर पाते। ये उन लोगों के लिए भी है जो बहुत बार बार परेशानी आ रही है। और क्या कहते हैं, बुध शनि का भी मेल, क्योंकि आज बुधवार है तो एकदम याद आ गया, बुध शनि का भी जो मेल होता है वो कहीं ना कहीं दिक्कत पैदा करता है। सही बात। अब आपने क्या करना है, एक लोहे की जो गोली है हस्बैंड अपनी जेब में रखे, और I am very serious मैं कोई भी चीज़ ऐसे हवा में बातें नहीं करूँगी, बिल्कुल जो पक्की चीज़ है वो बता रही हूँ। एक लोहे की जो छोटी सी ठोस गोली टाइप की होती है वो हस्बैंड रखे, अगर कंसीविंग में प्रॉब्लम आ रही है, अगर बुध शनि का मेल है, अगर बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम क्रिएट कर रहे हो हो रही है, एक लोहे की छल वो खोली गोली वो अपने पास रखे और एक वाइफ रखे अपने पास। इससे जो है कई बार टेस्ट रिपोर्ट्स नॉर्मल आती है। अच्छा लेकिन फिर भी प्रॉब्लम क्रिएट होती है। कल ना एक मेरे को कमेंट आया था, ये वही पाखंड की दुकानें हैं, अरे बुध कैसे अशुभ हो गया, राहु अशुभ होता है। Half knowledge is always waste, half knowledge ये, और वही बिटिया बिटिया करके करा था, बिटिया तुमको ये नहीं पता तुम किस ऐसे बोल रहे हो, अरे यार बुध अगर दिमाग लगाओ, अगर छठा हाउस आठवां हाउस बारहवां हाउस अगर वो है तो बुध क्या क्या दे जाएगा, शुभ ग्रह भी क्या दे जाएगा। और अगर ऐसी चीज है तो कई लोग बोलते हैं हमारा जुपिटर बड़ा उचका है, तुम्हारा जुपिटर उचका था तो जुपिटर की दशा में, जुपिटर तो सबसे कहते हैं ना जिसका नेगेटिव भी होता है उतना नेगेटिव नहीं करता बोला जाता है ना, तो जुपिटर अगर बंदे की पतरी में उचका है तो जुपिटर के पीरियड में उसकी बैंड कैसे बज गई। यहाँ मेरी स्टडी चैलेंज मारती है लोगों से। समझे मेरी बात को पाशा लोगों, कितने गहराई से सिखा रही हूँ, समझा रही हूँ, आप लोग करो। अब अगर वापस टॉपिक पे आती हूँ, अगर ये ये वाली हमको ये सिम्टम्स दिख रहे हैं कि अच्छा खासा काम ठप होता जा रहा है, और ये बचपन से ही चीज़ें शुरू हो जाती हैं। बच्चे की पढ़ाई में बार बार डिफ़िकल्टी आती है, बच्चे की पढ़ाई हालातों की वजह से छूट जाती है। मेरा ऐसे ही हुआ, at the age of fourteen, चौदह साल में मैंने काम करना शुरू कर दिया था। कहते हैं ना जिसके सर पे बाप नहीं होता तो अपना बाप कई बार कैसे करती कैसे करती, मम्मी बेचारी इतना मेहनत इतनी मेहनत करके तो मेरे को तो काम करना और पढ़, काम करना था तो पढ़ाई छोड़नी पड़ी। मैं कहती सर्कमस्टेंसेस बनने पड़ बन जाते हैं। अपनी माँ को कैसे देखती, इतना इतना करते हुए, कितना कितना करते हुए, तो खुद ही करना पड़ता है, है कि नहीं। तो पढ़ाई कोई भी सर्कमस्टेंसेस छूट गई। अब आपको मैं बताती हूँ क्या करना है। जितने भी घर के मेंबर हैं, देखो ये ये सीरियस मैटर है, ये उन लोगों के बता रही हूँ जो सीरियस है। देखो अभी जो हरिद्वार नहीं जा सकते वो तो बात और हो गई। जब लगे एक तो जो अपने ही इधर है, जैसे बॉम्बे में है, इधर है उधर है, अभी हरिद्वार नहीं जा सकते। हर बृहस्पतिवार को जितने भी मेंबर है, जितना भी कैपेसिटी है, थोड़ा थोड़ा पैसा लेकर एक आ, पीले कपड़े में है ना, उसके अंदर आपने आ, क्या कहते हैं 400 ग्राम चने की दाल, छोटी सी सोने की तार, छोटी सी सोने की तार इसकी, और जितना धन है उसमें रख कर इसकी पोटली कितने की आ जाती हो, पतरी सी ले लो, कितने की आ जाती होगी पता तो करो, इतनी सी बोल रही हूँ, जितनी कैपेसिटी है।
अपना ये पोटली बांध के अपना जितने जो मंदिर में पुरोहित जी हैं उनको देकर बस बोलो कि मेरे बच्चे की पढ़ाई या हमारा घर का जो कारोबार है, अपना आशीर्वाद दो, सब ठीक हो जाए। या तो फिर जो हरिद्वार जा सकते, एक बार मेरे कहने पे आप उधर जाओ, वो जो कर्म कांड करते हैं प्रॉपर वाले, ये एस्ट्रोलॉजरों के कर्म कांड करने वाले नहीं, इनके बिजनेस पार्टनर, मेरे को बोलने में शर्म नहीं आती। ऐसी ऐसी चीज़ें जब बात करती हूँ ना लोगों से तो पता चलता है अपने गहने बेच रहे हैं, अपना ये कर रहे, वो कर, चल कुछ हो जाएगा, चल अब कुछ हो जाएगा, है बेकार एकदम, समझे मेरी बात को। तो वहां पर जो कर्म कांड प्रॉपर हरिद्वार में पंडित जी हैं, ये फोन वाले भी नहीं आजकल फ्रॉड लोग हैं। वो हम हरिद्वार से बात कर रहे हैं, ये कर रहे हैं, आपको हम यहाँ से ये भेजेंगे वो भेजेंगे, वहाँ मत, वो नहीं, प्रॉपर जाकर करना पाशा लोगों, वहाँ पर जो प्रॉपर पंडित जी हैं उनको ये सब देकर फिर उसके बाद हर हफ्ते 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 कर दो, कोई ऐसी दिक्कत वाली बात। एक और चीज़ बता देती हूँ, जिनका चलता फिरता काम ठप हो गया है, कुछ समझ नहीं आ रही कि क्या करें, पांच आम के पत्ते लेकर उस पे हल्दी का तिलक लगाकर आपने अपने मंदिर में रोज चढ़ाना है और ये एक साल का प्रण लेकर के मेरा काम ठीक कर दो, मेरा काम चला दो, जो अपनी मनोकामना है घर पे सुख शांति दे दो। कई बार पैसे का भी बंदा क्या करेगा जब घर पे प्यार ही नहीं, सीधी बात है ना। तो बस ये करके कि बस हमारा काम चला दो, ऐसे करके प्रार्थना करके, और अगले दिन जब वो आम के पत्ते जो चढ़ाए होंगे, कोई बात नहीं, इसको फिर मिट्टी में दबा देना, एक जगह इकट्ठा करके प्रवाहित कर देना, जब पैकेट भर जाए ऐसे भी कर सकते हो, कोई ऐसी दिक्कत वाली बात नहीं। आप देखोगे बात बनेगी पाशा लोगों। और चीजें बताऊंगी, और चीजें बताऊंगी, बिल्कुल मत घबराओ, बिल्कुल इतनी कहते ना टू the point accurate, ऐसी ऐसी चीजें आपको उस्ताद बना दूंगी कि कोई चैलेंज ना कर पाए आपको, बस सीधी बात है, ठीक है। एस्ट्रो वास्तु प्रोफेशनल कोर्स का 25 के बाद बैच है, मैग्नीफाइड हीलिंग का अब अगला, क्योंकि आज सुबह भी है, दोपहर को भी और शाम को भी है, तो अब जो रजिस्ट्रेशन होगी अगले बैच की होगी, डेट्स अभी तक फिक्स नहीं है, पहले आज कल और परसों की क्लास हो जाए, है ना। और एस्ट्रो वास्तु अब 25 के बाद है, अलग अलग बैचेज है, क्योंकि कोई अमेरिका से, कोई इधर से उधर से, टाइम मैच नहीं करता, और एस्ट्रो वास्तु में हम ज़्यादा लोग नहीं लेते हैं कि नहीं, ठीक है। चैनल को सब्सक्राइब करो, मेरा दिल अपने दिल से जोड़ दो, वीडियो को लाइक करो, शेयर करो, इसलिए करो सबकी ज़िंदगी ठा हो जाए। ओके then, bye bye, नमस्कार।